नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं विजय। बच्चों, आज bsc final year paper third विविक्त गणित, ये ऑप्शनल पेपर है प्यारे बच्चों। किसी का विविक्त गणित है तो किसी का है ना और सांख्यिकी कुछ है, है ना, दो तीन जो है ऑप्शनल है, याद रखिए। पहला और दूसरा तो कंपलसरी है, ठीक है बच्चों। तो देखो विविक्त के लिए हम क्या-क्या पढ़ेंगे आज हम आपके लिए है ना एनालिसिस करने वाले हैं, आपको बताने वाले हैं और इसको पूरा पढ़ा चुके हैं प्यारे बच्चों। कुछ जो बचा है वो बहुत, बहुत जल्दी हो जाएगा और इसका हम है ना जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, उसको देख लीजिएगा और तैयारी कीजिएगा। आइए बात करते हैं प्यारे बच्चों, Discrete Mahtematics विविक्त गणित क्या होता है देखिएगा। इसमें क्या-क्या पढ़ना है। सबसे पहले देखो इसमें समुच्चय एवं तर्कवाक्य है। तो पहला क्या है, गणितीय आगमन विधि है ना, शुरुआत में जो है प्रायिकता से क्वेश्चन, क्रमचय संचय से क्वेश्चन, इन्हीं को देखना है। दूसरा में एक क्वेश्चन देखो 5 नंबर यहां से, ये भाषा के बारे में थोड़ा डेफिनेशन वगैरह है ना तैयार कर लीजिएगा, 5 नंबर वहां से मिलना है, ठीक है प्यारे बच्चों। यूनिट 2 के अंतर्गत देखो संबंध एवं फलन, तो संबंध एवं फलन में आपको बताया गया तुल्यता संबंध है, स्वतुल्य संबंध है, है ना, ये सब के बारे में बताया गया है। फलन के बारे में बताया गया एक एक ही आच्छादक प्रतिचित्रण है ना, तो ये सब है, तो इसको देख लीजिएगा। और इसी में साथ में आपको पढ़ लेना है आलेख एवं समतली आलेख। तो आलेख और समतली आलेख है ना, इसमें एक ट्री भी है, उसका एक दो थ्योरम जो इंपॉर्टेंट है उसको बता दिया जाएगा, उसको कर लीजिएगा, ठीक है प्यारे बच्चों। इसको भी हम अभी बताए नहीं है, बता देंगे, ठीक है ना। यूनिट 3 में आइए, ये परिमित अवस्था यंत्र 5 नंबर यहां से हमको लेना है, बिल्कुल परफेक्ट बनेगा प्यारे बच्चों। और ये है 5 नंबर विविक्त संख्यात्मक फलन एवं जनक फलन, discrete numeric function and generating function, बिल्कुल। तो सबसे ज्यादा इसको प्रैक्टिस करना है, ठीक है, ये इसका सपोर्ट के लिए है, कभी-कभी 10 नंबर इसी में से भी मिल जाता है, तो ये सपोर्टर है प्यारे बच्चों परिमित अवस्था यंत्र यूनिट 3 के लिए, ठीक। हमें तो पूरा 10 में 10 चाहिए, तो हमको सपोर्टर रखना पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? बिल्कुल रखना पड़ेगा प्यारे बच्चों। यूनिट फोर, यूनिट 4 में आप देखो पुनरावृत्ति संबंध एवं पुनरावर्तन एल्गोरिथम विधियां, रिकरेंस रिलेशन एंड है ना रिकर्सिव एल्गोरिथम, तो ये इस तरीके से हमको क्या करना है, पूरा कंप्लीट पढ़ लेना है। तो बिल्कुल 5 नंबर यहां से लीजिएगा। और 5 नंबर आपने फर्स्ट ईयर में भी पढ़ा है समूह, उपसमूह, क्रमचय समूह, तो इसमें समूह पढ़ लीजिए, कुछ थ्योरम पढ़ लीजिएगा, 5 नंबर के लायक तैयारी कर लीजिएगा। पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं है प्यारे बच्चों, पूरा ए टू जेड मत पढ़िए इसको, बस कुछ क्वेश्चन को तैयारी कीजिए जो पिछले 2 4 5 साल में आया हुआ है, वही सब आना है, ठीक है। तो बच्चों ये इस ढंग से आप तैयारी करें। यूनिट 5 में पूरा बुली बीजगणित, बुलियन एल्जेब्रा ये आपको बताया गया है। तो सबसे सरल कहा जाए पेपर तो Discrete Mahtematics है, यूनिट 5 भी सरल है, सभी चैप्टर है ना बहुत ही इजी है बच्चों। आप अच्छे से करोगे तो बिल्कुल 50 में 50 है ना आने से कोई नहीं रोक सकता, आना ही पड़ेगा। ठीक है प्यारे बच्चों, बस प्रैक्टिस करते रहें। ठीक है, तो बच्चों आज का क्लास हम यहीं रखते हैं। यदि अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद प्यारे बच्चों, नमस्कार।